दोस्तों ड्रोन का क्रेज जो है पूरे दुनिया में बढ़ता ही जा रहा है और अगर कमपनीज के नजरिये से बात करूँ इस रेस को जीत कौन रहा है तो DJI कमपनी है जो कि सबसे ज़्यादा मार्केट में इसके ड्रोन अलग-अलग वेरियंट के अवेलिबल हैं बात है 2021 की जब इंडियन गवर्मेंट ने ड्रोन के रूल्स और रेगुलेशन को बहुत ही लीवरेज दिया था उनमें काफी ज्यादा रिलीब दिया था काफी ज्यादा फीस के प्राइसे कम हो गए थे और रेजिस्टेशन वगेरा की प्रोसेस जो है कम कर दी गई थी बहु करने स्टार्ट हो गए जैसे कि रेड्मी रियल्मी फोन्स के मार्केट में एकदम कैप्चर कर चुकी है वही एकदम फैक्टर अपनाने लगी थी फिर कुछ समय पहले ही अभी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें की इंडियन गोवर्मेंट ने इंपोर्ट पर ही बेन ल लीवरेज था जो कानून और नियम कानून में जो लीवरेज दिया था कमपनी ने उसके बाद कमपनी के पास अपोर्चुनिटी तो थी लेकिन इंडियन कमपनी जो थी और बड़ी जाइंट कमपनी की वजए से मार्केट में उतर नहीं पा रहे थी उनके मॉडल भी तयार नहीं थे और आ भी नहीं पा रहे थी तो इंपोर्ट बेंड करने से और अपोर्चुनिटी अच्छी मिल गई इस वीडियो में यही बात करेंगे कि इंडिया की टॉप 5 ड्रोन बनाने की कमपनी कौन-कौन सी हैं जो बहुत ही तेजी से इस पर काम कर रही है और इंडिया मे करेंबगे मार्केट में भी आना चाहते हैं ड्रोन बन भी रहे हैं काफी जादा इस पर चल रहा है काफी जादा इस पर इंव्यर में कर रहा है। बस छोटे मोटे ड्रोन अवेलबल हैं जो कि आप देख सकते हैं ओनलाइन, टीसी कमपनी का नाम है हिंडुस्तान एरोनोटेक्स, ये कमपनी भी ड्रोन के मामले में बहुत ही ज्यादा एक्टिव है इस समय, चौथी कमपनी का नाम है जेन टेक्नोलोजीज, ये भी कमपनी ड् पर इन्वेस्टमेंट हुआ है, काफी बड़े बड़े लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और इस कमपनी से इन पांचों में से सबसे ज़्यादा उम्मीद लगाई जा सकती है कि टॉप क्वालिटी के ड्रोन हमें देखने को मिलेंगे, जो कि रतन इंदिया चैनल को भी सब्सक्राइब करके ही जाएगा, थैंक्यू